जय श्री कृष्णा। और आज मैं आपको श्री कृष्णा जी का नाम laddugopal कैसे पड़ा ये बताने जा रही हूँ और आप ये जानेंगे इस दिलचस्प कहानी के द्वारा। तो जो श्री कृष्णा जी हैं उनको भगवान विष्णु का आठवां अवतार माना जाता है। वहीं द्वापर युग में हुए श्री कृष्ण को अनेक नामों से भी जाना जाता था। इनमें से श्री कृष्ण का एक प्रसिद्ध नाम है laddugopal. तो आज मैं आपको श्री कृष्णा जी की महिमा से जुड़ी एक दिलचस्प कहानी बताने जा रही हूँ, जिसके बताने से या जिसके बाद जो है laddugopal नाम पड़ गया था उनका। तो चलिए जानते हैं, ध्यान से सुनिएगा। तो काफ़ी समय पहले की बात है, ब्रजभूमि में श्री कृष्ण के एक अनन्य भक्त जिनका नाम था कुंभन दास रहते थे। उनका एक रघुनंदन नाम का पुत्र था। कहते हैं कि भगवान श्री कृष्ण की भक्ति में कुंभन दास द्वारा समय लीन रहने के साथ ही समस्त विधि विधान व नियम के अनुसार श्री कृष्णा जी की सेवा किया करते थे वो। तो यहाँ तक कि उन्हें कहीं जाना भी होता था तो भी वे श्री कृष्ण को छोड़कर कहीं नहीं जाते थे, हमेशा उनकी सेवा में ही लीन रहते थे। उनका मानना था कि ऐसा करना या कहीं जाने से श्री कृष्णा जी की सेवा में कोई विघ्न उत्पन्न हो सकता है और वो ऐसा कभी नहीं करना चाहते थे और ऐसा करते हुए उन्हें कई साल बीत गए थे। वहीं वृंदावन में एक दिन उनके लिए भागवत कथा का न्योता आया, जिससे उनके द्वारा पहले तो मना कर दिया गया, लेकिन भक्तों के अत्यधिक जोर देने पर वे कथा के लिए वृंदावन जाने को मान गए। यहाँ उनकी सोच थी कि भगवान की सेवा की तैयारी करके वे हर रोज कथा करके वापस लौट आएंगे और ऐसा करने से भगवान का सेवा में कोई विघ्न भी नहीं आएगा। फिर भागवत कथा के लिए जाते समय उन्होंने अपने पुत्र रघुनंदन को समझाते हुए कहा कि वो भोग तैयार कर चुके हैं और रघुनंदन को बस ठाकुर जी को समय पर भोग लगा देना है। इसके बाद कुंभन दास जो हैं वो भागवत कथा के लिए चले जाते हैं। इसके बाद कुंभन दास की अनुपस्थिति में उनके आदेश के अनुसार कुंभन दास के जो पुत्र हैं रघुनंदन ने ठीक निश्चित समय पर भोजन की थाली श्री कृष्णा जी के सामने रखी और उनसे सरल मन से आग्रह करते हुए कहा कि ठाकुर जी आओ और भोग लगाओ। रघुनंदन के बाल मन में यह विचार था कि श्री कृष्ण जी आकर अपने हाथों से भोजन करेंगे, लेकिन श्री कृष्ण जी नहीं आए। इस पर रघुनंदन ने बार बार श्री कृष्ण जी से आग्रह किया, लेकिन भोजन तो वैसे ही रखा रहा। तो अब क्या हुआ, ये देखकर रघुनंदन जो है वो उदास हो जाता है और उन्हें रोते हुए पुक, उसने पुकारा कि ठाकुर जी आओ और भोग लगाओ। जिसके बाद ठाकुर जी की मूर्ति में से एक बालक का रूप धारण कर बाहर आए और भोजन करने बैठ गए। श्री कृष्ण जी को भोजन करते देख रघुनंदन जो था वो बहुत खुश हो गया। इसके बाद भागवत कथा से रात को जो है कुंभन दास जी वापस आते हैं और वो अपने पुत्र रघुनंदन से पूछते हैं कि बेटा, ठाकुर जी ने को आपने ठीक से भोग लगा दिया था? इस पर रघुनंदन बोलता है कि हाँ। यह सुनने के बाद कुंभन दास जी ने रघुनंदन से प्रसाद मांगा। इस पर रघुनंदन ने बोला कि ठाकुर जी ने तो सारा भोजन खा लिया। इस पर कुंभन दास जी ने सोचा कि रघुनंदन ने भूख लगने के चलते सारा भोजन लगता है स्वयं ही खा लिया होगा। लेकिन इसके बाद तो ये रोज की स्थिति हो गई थी। भोजन की थाली लगाकर कुंभन दास जी जाते और रघुनंदन ठाकुर जी को भोग के लिए आग्रह करते और श्री कृष्ण जी यहाँ आकर भोजन कर लेते। वहीं जब कुंभन दास जी वापस आकर रघुनंदन से प्रसाद मांगते तो रघुनंदन कहते कि ठाकुर जी ने सारा भोजन खा लिया। हर रोज होने वाली इस प्रक्रिया के बीच कुंभन दास जी को शक हुआ कि उनका पुत्र रघुनंदन झूठ बोलने लगा है। ऐसे में एक दिन कुंभन दास जी कहीं बाहर नहीं गए और लड्डू बनाकर थाली में सजाने के बाद छिपकर ये देखने लगे कि रघुनंदन क्या करता है, कि क्या वो खा खा लेगा या वो झूठ बोलता था, अब क्या करेगा। इस बार भी रघुनंदन ने हर बार की तरह इस दिन भी श्री कृष्ण जी को पुकारा तो रघुनंदन की पुकार सुनते ही श्री कृष्ण जी बालक के रूप में प्रकट हुए और लड्डू खाने लगे। कुंभन दास जी ने जैसे ही ये दृश्य देखा, वे दौड़ते हुए आए और बालक के रूप में आए श्री कृष्ण जी के चरणों में गिर गए। इस समय ठाकुर जी के हाथ में एक लड्डू और दूसरा लड्डू जो था वो मुख के समीप था। तो इस स्थिति में जो था थे वो, और वह मुख में जाने ही वाला था जो दूसरा लड्डू जो मुख के समीप था, कि वो वहीं जड़ हो गए, मतलब कि वो हिले नहीं और वो वहीं पर ही जड़ की तरह हो गए। इस घटना के बाद से ही श्री कृष्ण जी के इसी रूप की भी पूजा की जाने लगी और यहीं से वो कहलाए Laddu gopal. तो चलिए सब जोर से बोलें, हाथी घोड़ा पाल की जय, कन्हैया लाल की। तो चलिए ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। जय श्री कृष्णा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री कृष्णा।